नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में लागू हुए अनलॉक के बारे में। बिहार में कोरोना महामारी के संक्रमण की रोकथाम को लेकर सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। आपको बता दें कि बिहार में लॉकडाउन खत्म हो गया है। ऐसे में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सरकार की ओर से नई गाइडलाइन जारी की है। बिहार में लॉकडाउन समाप्त होने के बाद से कई तरह की छूटें दी गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लिखा कि लॉकडाउन से कोरोना संक्रमण में कमी आई, अतः लॉकडाउन खत्म करते हुए शाम सात बजे से सुबह पाँच बजे तक रात्रि कर्फ्यू जारी रहेगा। पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ सरकारी और निजी कार्यालय चार बजे अपराह्न तक खुलेंगे। दुकान खोलने की अवधि पाँच बजे अपराह्न तक बढ़ेगी। ऑनलाइन शिक्षण कार्य किए जा सकेंगे। निजी वाहन चलने की अनुमति रहेगी। यह व्यवस्था अगले एक सप्ताह तक रहेगी। अभी भी भीड़ भाड़ से बचने की आवश्यकता है। आइए अब जान लेते हैं कि कौन सी जो है पूरी अनलॉक की जो गाइडलाइन है उसमें क्या कहा गया है। सभी सरकारी कार्यालय एवं गैर सरकारी कार्यालय 50 प्रतिशत उपस्थिति के साथ चार बजे शाम तक खुलेंगे। सरकारी कार्यालय में आगंतुकों का प्रवेश वर्जित होगा। इसमें यह भी कहा गया कि आवश्यक सेवाओं में जिला प्रशासन, पुलिस, सिविल डिफेंस, विद्युत आपूर्ति, जलापूर्ति, स्वच्छता, फायर ब्रिगेड, स्वास्थ्य, पशु स्वास्थ्य, आपदा प्रबंधन, दूरसंचार, डाक विभाग से संबंधित कार्यालय, कोषागार एवं उनके संबंधित वित्त विभाग के कार्यालय, खाद्यान्न की अधिप्राप्ति से संबंधित कार्यालय, पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग की आवश्यक गतिविधियों से संबंधित कार्यालय यथावत कार्य करते रहेंगे। न्यायिक प्रशासन से संबंधित संबंध में माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा लिया गया निर्णय प्रभावी होगा। इसके साथ ही दुकानें, वाणिज्य एवं अन्य निजी प्रतिष्ठान एक दिन बीच करके सुबह छः बजे से शाम के पाँच बजे तक खुलेंगे। जिला पदाधिकारी इसको लेकर आदेश जारी करेंगे। लेकिन बैंकिंग, बीमा एवं एटीएम संचालन से संबंधित प्रतिष्ठान, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के कार्यालय गतिविधियां खुली रहेंगी। इसके साथ साथ औद्योगिक एवं विनिर्माण कार्य से संबंधित प्रतिष्ठान खुले रहेंगे। सभी प्रकार के निर्माण कार्य जारी रहेंगे। ई कॉमर्स से जुड़ी सारी गतिविधियां एवं कुरियर सेवाएं जारी रहेगी। कृषि एवं उससे जुड़े कार्य जारी रहेंगे। प्रिंट एवं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के कार्यालय खुले रहेंगे। टेली कम्युनिकेशन, इंटरनेट सेवाएं, ब्रॉडकास्टिंग एवं केबल सेवाओं से संबंधित गतिविधियां भी जारी रहेगी। पेट्रोल पंप, एलपीजी, पेट्रोल आदि से संबंधित खुदरा एवं भंडारण प्रतिष्ठान भी जारी रहेंगे। आवश्यक खाद्य सामग्री तथा फल एवं सब्जी, मांस, मछली, दूध, पीडीएस से कि शहरी क्षेत्रों और ग्रामीण क्षेत्रों की सभी दुकानें सुबह छः बजे से शाम के पाँच बजे तक खुली रहेंगी। साथ ही इस बात का भी ध्यान रहेगा कि कहीं भीड़ भाड़ की स्थिति उत्पन्न न हो। कोल्ड स्टोरेज एवं वेयर हाउसिंग जैसी सेवाएं भी जारी रहेगी। निजी सुरक्षा सेवाएं भी जारी रहेंगी। दुकानों को लेकर खास करके कहा गया है कि दुकानों या फिर प्रतिष्ठानों में हमेशा मास्क पहनना होगा। साथ ही दुकानों पर आने वाले आगंतुकों को सैनिटाइजर की व्यवस्था करनी होगी। इसके साथ ही दुकान या फिर प्रतिष्ठान में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। अस्पताल एवं अन्य संबंधित स्वास्थ्य प्रतिष्ठान के निर्माण एवं वितरण इकाइयों, सरकारी एवं निजी दुकान, medical lab, nursing home, ambulance सेवाओं से संबंधित प्रतिष्ठान यथावत कार्य करेंगे। सार्वजनिक परिवहन से निर्धारित बैठकने की क्षमता से मात्र 50 प्रतिशत उपयोग की अनुमति होगी। सभी स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान, ट्रेनिंग एवं अन्य शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। इस दौरान विद्यालय और विश्वविद्यालय सभी परीक्षाएँ नहीं ली जाएँगी। ऑनलाइन शिक्षण की व्यवस्था की जा सकेगी। रेस्टोरेंट एवं खाने की दुकानें बंद रहेंगी। इनका संचालन केवल होम डिलीवरी के लिए सुबह के नौ बजे से रात के नौ बजे तक होगी। नेशनल हाईवे पर स्थित ढाबा टेक होम के आधार पर काम करेंगे। होटल का संचालन अतिथि के लिए इन रूम डूइंग के साथ अनुमान होगा। सभी प्रकार के धार्मिक स्थल अभी बंद रहेंगे। सभी प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक, मनोरंजन, खेलकूद, शैक्षणिक, धार्मिक आयोजन समारोह जो है पूरी तरह से प्रतिबंधित हो गए। सभी cinema hall, shopping mall, club, swimming pool, stadium, gym, park, उद्यान पूरी तरह से बंद रहेंगे। सार्वजनिक स्थानों पर किसी भी प्रकार के आयोजन सरकारी एवं निजी, इस पर भी रोक होगा। शादी विवाह की अधिकतम 20 व्यक्तियों की उपस्थिति के साथ ही आयोजित किए जा सकेंगे। इसके साथ ही बारात में डीजे व बारात जुलूस की इजाज़त नहीं होगी। साथ ही इसकी सूचना स्थानीय थाने को तीन दिन पहले दी जाएगी। राज्य में संध्या सात बजे से सुबह पाँच बजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। इसके लिए निम्न तरह की जो है गाइडलाइन वो सरकार की तरफ से जारी की गई। इसमें कहा गया स्वास्थ्य से जुड़ी गतिविधियों में संलग्न वाहन एवं स्वास्थ्य प्रयोजन उपयुक्त निजी वाहन जो है ये आ जा सकेंगे नाइट कर्फ्यू के दौरान। अनुमान कार्य से संबंधित कार्यालय के सरकारी वाहन, वन प्रबंधन से संलग्न वाहन जो है ये भी आ जा सकेंगे। वैसे निजी वाहन जिन्हें जिला प्रशासन द्वारा कोई विशेष कार्य हेतु ई पास निर्गत किया गया है वो भी आ जा सकेंगे। सही प्रकार के माल वाहक जो गाड़ियां हैं वो भी नाइट कर्फ्यू के दौरान आ जा सकती है। वैसे निजी वाहन जिन्हें हवाई जहाज, ट्रेन के यात्री यात्रा कर रहे हों, उनके पास अगर टिकट है तो वो भी नाइट कर्फ्यू के दौरान आ जा सकते हैं। कर्तव्यों पर जाने हेतु सरकारी सेवाओं एवं अन्य आवश्यकता अनुसार सेवाओं के लिए निजी वाहन भी आने जाने के लिए मान्य होंगे। नाइट कर्फ्यू के दौरान अंतर्राज्यीय मार्गों पर अन्य राज्यों को जाने वाले जो निजी वाहन हैं ये भी आ जा सकते हैं। निजी वाहनों के परिचालन पर पैदल आवागमन पर की अवधि को छोड़कर कोई भी प्रतिबंध नहीं होगा। सार्वजनिक एवं निजी वाहनों में सभी के लिए मास्क पहनना अनिवार्य होगा। इनका पालन नहीं करने पर उपयुक्त कार्रवाई भी की जाएगी। इन सभी प्रतिबंधों को लेकर जिलाधिकारियों को भी पावर दिए गए हैं। जिला पदाधिकारी स्थानीय परिस्थितियों की समीक्षा कर उपयुक्त प्रतिबंधों के अतिरिक्त एवं आर्थिक सख्त प्रतिबंध लगा सके हैं, किंतु किसी भी परिस्थिति में प्रतिबंधों को शिथिल नहीं कर पाएंगे। उपयुक्त आदेशों का उल्लंघन करते हुए पाए जाने पर संबंधित के विरुद्ध आपदा प्रबंधन के अधिनियम 2005 की धारा इक्यावन से 60 एवं भारतीय दंड संहिता की धारा 188 के प्रावधानों के अंतर्गत दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। तो आपको बता दें कि 9 जून से जो है ये अनलॉक की प्रक्रिया पूरे बिहार में प्रभावी होगी। तो ये थी अनलॉक को लेकर जानकारी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।